नमस्कार, मैं Dushyant Singh एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी बहुत ही बढ़िया तरीके से चल रही होगी। spectrum की Modern history की सीरीज हम कर रहे हैं। इस बुक की पहली यूनिट को हमने ऑलरेडी कंप्लीट कर लिया है। आज से दूसरी यूनिट स्टार्ट करने जा रहे हैं। दूसरी यूनिट में कुल मिलाकर के तीन चैप्टर्स हैं। तो सबसे पहले एक नज़र डाल लेते हैं कि इस यूनिट के अंतर्गत हम क्या पढ़ने वाले हैं, किन-किन चीज़ों के बारे में बात करने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे भारत में यूरोपियों के आगमन के विषय में। इसके बाद में इस यूनिट का दूसरा चैप्टर, उसमें हम चर्चा करेंगे कि जब भारत पर ब्रिटिश विजय हो जाती है, भारत पर ब्रिटेन की सत्ता स्थापित हो जाती है, उस समय भारत की स्थिति किस तरह की थी। और तीसरे अध्याय में हम जानेंगे कि भारत पर ब्रिटिश सत्ता स्थापित होने के बाद में किस तरीके से अंग्रेजों ने भारत में अपनी शक्ति का विस्तार किया और अपने साम्राज्य का सुदृढ़ीकरण किया। तो यूनिट का जो पहला चैप्टर है, ओवरऑल तीसरा चैप्टर इस बुक का, भारत में यूरोपियों का आगमन, the advent of Europeans in India, थोड़ा सा लेंदी चैप्टर है, इस वजह से हम इसे पार्ट्स में डिवाइड करते हुए पढ़ेंगे। तो चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि भारत में यूरोपियों के आगमन के प्रमुख कारण कौन-कौन से थे। इन कारणों पर एक नज़र डालते हैं। सबसे पहला कारण था यूरोप में पुनर्जागरण का अभ्युदय होना। ये जो पुनर्जागरण था ये विशेष रूप से इटली के फ्लोरेंस नगर से स्टार्ट हुआ था। ये दौर सांस्कृतिक और धार्मिक प्रगति का दौर था। इस टाइम पर कला, साहित्य और विज्ञान में नए-नए प्रयोग किए जा रहे थे, भौगोलिक खोजें की जा रही थीं, ज्योग्राफिकल इन्वेंशंस की जा रही थीं। पहले आपने पढ़ा होगा कि जो नाविक हुआ करते थे, समुद्री यात्री, समुद्री व्यापारी हुआ करते थे, जब एक स्थान से दूसरे स्थान की यात्रा करते थे तो उनको दिशा निर्धारण की कोई जानकारी नहीं होती थी, क्योंकि इस तरह का कोई भी इंस्ट्रूमेंट उनके पास नहीं होता था। वे जा किसी और स्थान पर रहे हैं और पहुंच किसी और स्थान पर जाते थे। लेकिन भौगोलिक खोजों के फलस्वरूप दिशा सूचक यंत्र, कुतुबनुमा, इस तरीके के यंत्रों का आविष्कार हुआ, जिससे पहले यात्रियों को एक स्थान से दूसरे स्थान पर यात्रा करने में जिस असुविधा का सामना करना पड़ता था उसमें कहीं ना कहीं कमी आई। दूसरा कारण था कृषि में निवेश कम लाभ वाला सिद्ध होना। इससे पहले जो कृषि की व्यवस्था चल रही थी उसमें जो इन्वेस्टमेंट था उससे बहुत ज़्यादा प्रॉफिट यूरोपियों को नहीं मिल रहा था, तो कहीं ना कहीं उनका ध्यान ट्रेड की तरफ गया। कच्चे माल की आवश्यकता, यूरोप में उद्योगों की स्थापना हो रही थी और उन उद्योगों के सफलतापूर्वक संचालन के लिए उनको रॉ मटेरियल की ज़रूरत थी, जिसके लिए कहीं ना कहीं उनका ध्यान पूर्व के देशों की तरफ गया। पूर्व की धन संपदा का आकर्षण भी यूरोपियों के भारत में आगमन का प्रमुख कारण माना जा सकता है, क्योंकि इससे पहले काफ़ी सारे यात्रियों ने पूर्व की यात्राएं करी थी। विशेष रूप से यहाँ पर हम देखेंगे मार्को पोलो के यात्रा वृत्तांत। मार्को पोलो ने चाइना की जब यात्रा की थी तो उसने पूर्व की धन संपदा का विवरण अपने यात्रा वृत्तांतों में दिया। इसके बारे में जब यूरोपियों के द्वारा पढ़ा गया तो वे कहीं ना कहीं पूर्व के इस धन संपदा की ओर, इनके धन धान्य की ओर कहीं ना कहीं अट्रैक्ट हुए और पूर्व की पूर्व की ओर आने के लिए प्रेरित हुए। इसके साथ साथ यूरोपीय जितने भी यूरोपीय भारत आए थे उनमें से मैक्सिमम लोग ईसाई धर्म को फॉलो करते थे, तो उनकी एक इच्छा ये भी थी कि वे अपने ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार जो है वो बाहर के देशों में करें। इसके साथ साथ यूरोप में सामंतवाद के स्थान पर पूंजीवाद जो है वो स्थापित होता चला जा रहा था। सामंतवाद जिसको फ्यूडलिज्म कहा जाता है, सामंतवाद के केंद्र में राजा होता है, राजा के नीचे का, काफ़ी सारे अलग अलग कैटेगरीज में बटे हुए सामंत होते हैं और उन सामंतों के नीचे काम करते हैं किसान और दास। तो ये एक पुरातन या प्राचीन व्यवस्था थी जो धीरे धीरे प्रतिस्थापित होती जा रही थी। किसके द्वारा? पूंजीवाद के द्वारा। अब लोग पैसे की तरफ ध्यान देने लगे थे, व्यापार की तरफ ध्यान देने लगे थे। कभी कभी पूछ लिया जाता है कि जो यूरोपीय कंपनियां भारत में आई थीं उनके आगमन का क्रम क्या था, तो क्रम आप यहां से याद रखेंगे, ये कभी कभी पूछ लिया जाता है। तो सबसे पहले आता है आपके पुर्तगाल आते हैं, उसके बाद में डच आते हैं, उसके बाद में ब्रिटिश आते हैं, फिर डेनिश आते हैं, फिर फ्रांसीसी आते हैं, उसके बाद में स्वीडिश आते हैं। यहाँ पर एक चीज़ आपको विशेष रूप से ध्यान देनी है, आगमन के क्रम में अगर आप देखेंगे तो देखिए ब्रिटेन के लोगों से पहले डच आ चुके थे, लेकिन कंपनियों की स्थापना का क्रम अगर आप देखें तो उसमें ब्रिटेन की ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना डच ईस्ट इंडिया कंपनी से पहले हो चुकी थी। ठीक है, तो ये थोड़ा सा एक याद रखने का पॉइंट है, कभी-कभी इसमें हमें कंफ्यूजन हो जाती है। आगमन के क्रम में बात करेंगे तो डच अंग्रेजों से पहले आए, कंपनियों की स्थापना के क्रम में बात करेंगे तो ब्रिटेन के लोगों की जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसकी स्थापना डच ईस्ट इंडिया कंपनी से पहले ही हो चुकी थी। कंपनियों की स्थापना का क्रम यहाँ से देखते हैं। सबसे पहले पुर्तगाल, इनकी कंपनी का नाम था एस्तादो दा इंडिया, 1498, वास्को डी गामा कालीकट आया था। ठीक है, अंग्रेज, इनकी कंपनी का नाम, इसको विशेष रूप से हम ईआईसी के नाम से जानते हैं, ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम से जानते हैं। इसका पूरा नाम स्टार्टिंग में जब ये कंपनी बनी थी तब था the governor and company of merchants of London trading into the East Indies. Surat में इन्होंने जो है अपना डेरा डाला। इसके बाद में डच आते हैं, डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना 1602 में मसूलीपट्टनम में होती है। डेनिश जो डेनमार्क के थे 1616 में इनकी कंपनी की स्थापना होती है सूतानाती में। फ्रांसीसियों की कंपनी थी द इंडेस ओरिएंटलिस 1664 में इनकी स्थापना होती है सूरत में। ठीक है, और 1731 में काफ़ी आगे जाकर के स्वीडिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना होती है। इन यूरोपियों में से सबसे पहले पुर्तगाली आए थे, आप जानते हैं, तो सबसे पहले हम पुर्तगालियों के विषय में बात करेंगे। देखिए, पुर्तगालियों के आने की कहानी वास्को डी गामा के भारत आगमन के साथ होती है। 17 मई चौदह को वास्को डी गामा अफ्रीका का पूरा चक्कर लगाते हुए केप ऑफ गुड होप होकर के कालीकट पहुंचता है। ठीक है, और कालीकट ये जो चौदह सौ अंठानवे में आया था, ये पहली बार आया था। वास्को डी गामा विशेष रूप से अगर हम बात करें तो दो बार जो है भारत आया था, दो बार कालीकट वो पहुंचा था। पहली बार 1498 में, इसके बाद में एक बार 1502 में आता है। तो उसने भारत आने के लिए एक बहुत लंबा रास्ता तय किया था। ये मैप वास्को डी गामा के रूट को ही आपको दिखा रहा है, यहाँ से आप देखेंगे, देखिए ये जो है ये अफ्रीका है आपका, ठीक है, ये जो है पुर्तगाल है, इसकी कैपिटल है लिस्बन। अब यहाँ से आप देखेंगे ये अरेबिया है इधर, ठीक है, ये एशिया पड़ जाता है पूरा, ये इंडिया है इसके नीचे। तो जब वास्को डी गामा लिस्बन से चला था पुर्तगाल की राजधानी, तो यहाँ से इस तरीके से पहले केप वर्डे पहुँचता है, फिर यहाँ से ऐसे घूमते हुए अटलांटिक ओशियन पार करते हुए फिर केप ऑफ गुड होप पहुँचता है। ये अफ्रीका के साउथर्न में पड़ता है, दक्षिणी पॉइंट है, ठीक है। केप ऑफ गुड होप होते हुए ये इस तरीके से यहाँ से जाता है, इस तरीके से ऐसे करके पहुँचता है। तो ये कालीकट पहुँचता है जहाँ जमोरिन के द्वारा इसका स्वागत किया जाता है। देखिए जमोरिन जो नाम आपने पढ़ा होगा, ये जमोरिन किसी व्यक्ति का नाम नहीं है, ये जो व्यक्ति यहाँ का शासक था, कालीकट का राजा था, ये इसकी पैतृक उपाधि हुआ करती थी। जब वास्को डी गामा कालीकट पहुँचता है तो कालीकट से वो बहुत सारी गरम मसाले वगैरह होते हैं, कॉटन जो होता है वो यहाँ से लेकर के जाता है और उसको कहाँ पे ले जाता है, अपने देश ले जाता है, पुर्तगाल ले जाता है। और वहाँ पर जिस कीमत पर इस सामान को वास्को डी गामा के द्वारा बेचा जाता है तो उसके बारे में ऐसा कहा जाता है कि जितनी उनकी लागत आई थी यात्रा में, उसका जितना खर्च हुआ था उससे साठ गुना ज़्यादा मुनाफे पर उसने ये सारी चीज़ों को वहाँ पर बेचा था। जब वो यहाँ से लौट के गया था तो उसने थोड़ा सा शॉर्ट रूट अपनाया, ठीक है, क्योंकि पहले उसने काफ़ी लंबा रूट तय किया था। अब यहाँ से जब लौट करके जाता है तो ऐसे करके बिल्कुल अफ्रीका के सहारे सहारे चलते हुए फिर केप ऑफ गुड होप पहुँचता है, फिर यहाँ से सीधा केप वर्डे, फिर जो है कहाँ पहुँचता है आपका, पुर्तगाल की राजधानी लिस्बन में पहुँचता है। अब प्रश्न ये उठता है कि भाई इतना लंबा चक्कर लगाने की यूरोपियों को आवश्यकता क्यों थी? यानी लिस्बन से अगर आप देखें तो ये यहाँ ऊपर यूरोप पड़ता है आपका, ये पूरा यूरोप हो जाता है। अब यहाँ से अगर उनको भारत आना था तो वो इस तरह से भी आ सकते थे, अरेबिया होकर भी आ सकते थे, ठीक है। आपको पता होना चाहिए 1453 में तुर्कों ने कुस्तुनतुनिया पर अधिकार कर लिया था और ये जो पूर्व के साथ व्यापार था इस पर अरबों का नियंत्रण था, ठीक है। तो ये जो है किसी भी यूरोपियों को यहाँ से निकलने नहीं देते थे, ये सारे जो व्यापारिक मार्ग थे इनको इसने कैप्चर कर रखा था तुर्कों ने। तो इस वजह से कहीं ना कहीं यूरोपियों को दूसरा मार्ग खोजना पड़ा था और इसी वजह से ये जो है अटलांटिक ओशियन होते हुए एक बहुत बड़ा लंबा चक्कर लगाते हुए भारत पहुँचे थे, ठीक है। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि पुर्तगालियों का भारत आने का मंतव्य क्या था, उनका इंटेंशन क्या था। तो सबसे पहला इंटेंशन तो यही था कि ट्रेड करना है, व्यापार करना है, लेकिन व्यवसाय के साथ साथ में ईसाई धर्म के प्रचार का छुपा एजेंडा भी जो है पुर्तगालियों का था। वे व्यापार तो करना चाहते थे लेकिन व्यापार के साथ साथ अपने ईसाई धर्म का प्रचार भी करना चाहते थे। दूसरा उनका इंटेंशन था कि उनके जो सबसे बड़े कॉम्पिटिटर थे वो थे अरब, ठीक है। जैसा कि मैंने यहाँ से बताया, पुर्तगाल अगर चाहता, पुर्तगाली अगर चाहते तो यहाँ से भी आ सकते थे, लेकिन इन सभी मार्गों पर कब्जा कर रखा था अरब लोगों ने। तो इनके ये कॉम्पिटिटर थे, क्योंकि पुर्तगालियों के आने से पहले व्यापार की जो भी दशाएँ थी उन पर इनका नियंत्रण था, अरब लोग यहाँ से व्यापार किया करते थे। तो पुर्तगालियों के ये कॉम्पिटिटर थे, तो इनको ये व्यापार से खदेड़ करके पूर्वी व्यापार पर अपनी मोनोपोली स्टैब्लिश करना चाहते थे, एकाधिकार स्थापित करना चाहते थे।
ठीक है। और इसी क्रम में 1501 में पुर्तगाली शासक मैनुअल प्रथम ने स्वयं को अरब, फारस और भारत के साथ व्यापार का मालिक घोषित किया और 1503 में पुर्तगालियों के द्वारा अपनी पहली फैक्ट्री जो है वो कोचीन में स्थापित की गई। पुर्तगालियों के आगमन के समय भारत की स्थिति क्या थी? भारत की स्थिति को अगर हम देखें तो इस टाइम पर कोई भी केंद्रीय सत्ता नहीं हुआ करती थी। जैसे हम गुजरात में देखें तो गुजरात में एक शक्तिशाली शासक का शासन होता था, महमूद बेगड़ा। इसके अलावा पूरा उत्तर भारत जो था वो छोटी-छोटी पावर्स में डिवाइड था, छोटी-छोटी शक्तियों में विभाजित था। दूसरा कि यहाँ के शासकों के पास कोई भी नौसैनिक शक्ति नहीं थी, ठीक है। जैसे पुर्तगाली वहाँ से आ रहे थे तो उनके पास जहाजी बेड़े थे, ठीक है, नौसैनिक शक्ति उनके पास थी, लेकिन भारतीय शासकों के पास में उस टाइम पर नौसैनिक शक्ति का अभाव था और कोई केंद्रीय सत्ता नहीं थी, कोई भी ऐसा पावरफुल शासक नहीं था जिसके अंतर्गत पूरा का पूरा कहानी जो है वो चल रही हो, ठीक है। और उत्तर भारत जो है वो छोटी-छोटी शक्तियों के बीच में जो है डिवाइड था, विभाजित था। भारत आगमन के इनके अभिप्रेरण क्या थे, मोटिवेशन किस चीज़ से मिला? मोटिवेशन ये मिला कि वेनिस के लाभदायी व्यापार में ये हिस्सा प्राप्त करना चाहते थे, ठीक है। इटली का एक स्थान है वेनिस, तो इटली जो है उस टाइम पर, क्योंकि आपने देखा था पुनर्जागरण का अभ्युदय भी कहाँ से हुआ था, इटली से हुआ था। इटली जो है पूर्व के साथ में काफ़ी अच्छा ट्रेड कर रहा था, तो ये जो है पुर्तगाली जो थे वे वेनिस जो कि एक प्रमुख व्यापारिक स्थल हुआ करता था, व्यापारिक शहर हुआ करता था, उसकी समृद्धि को देख करके आकर्षित हुए और पूर्व के साथ व्यापार जो चल रहा था इटली का, वो चाहते थे कि इस व्यापार में से कुछ प्रॉफिट हमको भी मिले। प्रिंस हेनरी, जिसको द नेविगेटर के नाम से जाना जाता है, ये नाविक था पुर्तगाल का, इसके द्वारा भारत के लिए जो मार्ग खोजा गया था उसके लिए इसने पूरा जीवन अपना समर्पित कर दिया, क्योंकि ये चाहता था कैसे भी करके हम लोग जो हैं वो कहाँ पहुँचें, पूर्व की ओर पहुँचें, पूर्व के देशों में पहुँचें, भारत पहुँचें और वहाँ से जो भी व्यापार पहले किया जा रहा था उस व्यापार में जो है अपना हिस्सा जो है कहीं ना कहीं स्थापित करें। चौदह सौ सतासी में बार्थोलोम्यो दियाज, इसने खोज की थी किसकी, केप ऑफ गुड होप की। मतलब ये भी भारत आने के लिए निकला था लेकिन केप ऑफ गुड होप तक पहुंच करके फिर वापस लौट गया था। पुर्तगाली और जमोरिन, देखिए 1502 में वास्को ड गामा का दोबारा कालीकट आगमन होता है। मैंने बताया था चौदह सौ अट्ठानवे में पहली बार आया, 1502 में वास्को ड गामा दोबारा से कालीकट आता है। पुर्तगाली जो है ये क्या चाहते थे कि पूर्वी समुद्र में अपनी वाणिज्यिक प्रभुता स्थापित हो सके। इसके लिए उन्होंने काफ़ी समय तक अरब व्यापारियों का उत्पीड़न किया, उनसे काफ़ी इनके लड़ाई झगड़े भी हुए। अच्छा, जो जमोरिन था कालीकट का जो स्थानीय शासक था, वो जो है अपने बंदरगाह पर अरब व्यापारियों को व्यापार करने की उसने अनुमति दे रखी थी। पुर्तगालियों ने उनसे इंसिस्ट किया कि भाई ये जो अरब व्यापारी हैं इनको आप अपने बंदरगाह से हटा लीजिए, लेकिन उसने मना कर दिया कि मैं अरब व्यापारियों को नहीं हटाऊंगा। तो कहीं ना कहीं पुर्तगालियों ने सोचना स्टार्ट कर दिया कि कैसे भी करके इनको यहाँ से आ, आ, कैसे भी करके हटाना है। तो उस टाइम पे क्या था, जो कालीकट का शासक था जमोरिन था और कोचीन का जो राज्य था, कालीकट और कोचीन की आपस में क्या चलती थी, शत्रुता चलती थी। तो पुर्तगालियों ने इसका फ़ायदा उठाया और कोचीन के राजा का जो मालाबार क्षेत्र था उसमें अपना पहला किला बनाया। फिर आगे चल करके इन्होंने 1509 में द्वीप पर अधिकार किया, 1510 में गोवा पर अधिकार किया और उसको अपना प्रशासनिक केंद्र जो है इन्होंने बनाया। भारत में पुर्तगाली साम्राज्य का सूत्रपात किस तरीके से हुआ? जब भारत में पुर्तगालियों के द्वारा जो है गवर्नर बनाकर भेजा गया फ्रांसिस्को डा अल्मीडा, इसकी नियुक्ति होती है, ठीक है। शासनकाल इसका 1505 से लेकर के 1509 तक था। अल्मीडा के आने के बाद में कहीं ना कहीं इनका जो साम्राज्य था ये स्टैब्लिश होने लग जाता है और इनकी जो दूसरी फैक्ट्री जो है स्थापित होती है 1505 में कन्नूर में, ठीक है। पहली फैक्ट्री तो उन्होंने पंद्रह सौ दो तीन में स्थापित कर दी थी, फिर 1505 में जाकर के इनकी दूसरी फैक्ट्री कन्नूर में स्थापित कर दी की जाती है फ्रांसिस्को डा अल्मीडा के समय में। फ्रांसिस्को डा अल्मीडा जो था ये प्रथम पुर्तगाली गवर्नर था और ये जाना जाता है विशेष रूप से blue water policy, blue water policy के लिए जाना जाता है। ये ब्लू वाटर पॉलिसी क्या थी कि जो भी सामुद्रिक क्षेत्र था उस पर इनका आधिपत्य हो, इनका अधिकार हो, जितने भी जहाज यहाँ से जाएं, जितने भी व्यापारिक जहाज़ों का यहाँ से आवागमन हो, उन पर इनका क्या होना चाहिए, कंट्रोल होना चाहिए। तो इस कंट्रोल को प्राप्त करने के लिए इसने ब्लू वाटर पॉलिसी जो है ये लेकर के आया था। फ्रांसिस्को डा अल्मीडा हालांकि 1508 में संयुक्त मुस्लिम नौसैनिक बेड़ा, जिसमें गुजरात का शासक, ठीक है, मिस्र के कुछ शासक थे और तुर्की, इन तीनों की संयुक्त नौसैनिक बेड़ा था, इसके द्वारा अल्मीडा को पराजित कर दिया गया और इस युद्ध में जो है अल्मीडा का पुत्र भी मारा गया था। फिर इसने क्या किया, ये बदला लेने के उद्देश्य से 1509 में दोबारा से जो है वहाँ से संघर्ष होता है उसी नौ, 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 नौसैनिक बेड़े के साथ में इसका, और 1509 में ये इसका बदला ले लेता है और नौसैनिक बेड़े को पराजित कर देता है। और इसी के साथ में हिंद महासागर पर पुर्तगाली आधिपत्य जो है वो स्थापित होने लग जाता है। इसके बाद में दूसरा जो गवर्नर आता है 1509 में वो है अल्फांसो डी अल्बुकर्क। ये अल्मीडा के स्थान पर गवर्नर बना था। इसने अपना मुख्यालय जो है वो कोचीन को बनाया था। अगर आपसे पूछा जाए कि भारत में पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक किसको माना जाता है, तो अल्फांसो डी अल्बुकर्क को ही भारत में पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। 1510 में इसने बीजापुर के आदिलशाही सुल्तान से गोवा को छीन लिया। 1511 में इसने मलक्का पर अधिकार किया। मलक्का जो है ये दक्षिण पूर्व एशिया की एक महत्वपूर्ण मंडी हुआ करती थी। 1515 में फारस की खाड़ी के मुहाने पर स्थित हरमुज नामक स्थान पर इन्होंने अधिकार किया। इसने भारतीय महिलाओं के साथ विवाह की नीति अपनाई थी। मतलब इसका यह मानना था कि जो पुर्तगाली लोग हैं ज़्यादा से ज़्यादा भारतीय महिलाओं के साथ में विवाह करें, और इसका उद्देश्य था कि ये भारत में स्थायी पुर्तगाली आबादी बसाना चाहता था। 1515 में सेंट जेवियर चर्च, जो कि पहला चर्च था गोवा का, इसकी स्थापना भी इसी के समय होती है। और इसकी एक ये भी अच्छी चीज़ मानी जा सकती है कि इसने भारत में प्रचलित सती प्रथा पर प्रतिबंध लगाने के जो है प्रयास किए थे।
पुर्तगालियों का व्यापार पर प्रभुत्व। पूर्वी तट के साथ में पुर्तगालियों ने सीधा संपर्क स्थापित करने का प्रयास किया। इसमें विशेष रूप से दो स्थान आते हैं, नागापट्टनम और सैंथोम। नागापट्टनम उस टाइम पर पुर्तगालियों का प्रमुख बंदरगाह हुआ करता था। सैंथोम जो था ये पुर्तगालियों की बस्ती थी। 1536 में महमूद शाह जो कि बंगाल का शासक था, इसके द्वारा चटगांव और सतगांव में फैक्ट्री खोलने की अनुमति जो है पुर्तगालियों को दे दी गई। फिर आगे चल करके अकबर की अनुमति से हुगली और शाहजहां के फरमान से बुंदेल में भी पुर्तगालियों के कारखाने खुले थे। कुल मिलाकर के कहा जा सकता है कि आरंभिक सोलहवीं सदी तक एशियाई व्यापार पर पुर्तगालियों ने अपना प्रभुत्व स्थापित कर लिया था। इनकी एक व्यवस्था थी, कार्ड्स आमेडा काफिला व्यवस्था। ये कार्ड्स आमेडा काफिला व्यवस्था क्या थी? ये थी कि कोई भी जो भारतीय जहाज है या कोई भी अरबी जहाज है, बिना किसी परमिट के अरब सागर में नहीं जा सकता था। ये परमिट इन जहाज़ों को कहाँ से लेना पड़ता था? पुर्तगालियों से लेना पड़ता था। अब ये तीन शब्द जो हैं इसमें, कार्ड्स, आर्मडा, काफिला, इनका अलग-अलग मतलब है। कार्ड्स का मतलब होता है परमिट, ठीक है, और वो परमिट यानी जहाज आप उनके सामुद्रिक क्षेत्र में ले जा रहे हैं, ट्रेड कर रहे हैं, तो उसके लिए आपको परमिट लेना पड़ेगा और उस परमिट के लिए आपको टैक्स चुकाना पड़ेगा। आर्मेडा का मतलब होता है बल का प्रयोग, फोर्स, ठीक है। तो फोर्स के लिए इन्होंने क्या कर रखा था, अपना जो इनका खुद का पुर्तगाली बेड़ा था, इनका जो फ्लीट था, ये इसके द्वारा किस क्या करते थे, जो भी अन्य व्यापारी होते थे उनको प्रोटेक्शन देते थे, ठीक है। तो ये जो है बल के उसको दिखाता है, प्रभाव को दिखाता है आर्मेडा। काफिला मतलब व्यापारियों के जहाज। तो यहाँ में तीन चीजें आपको नजर आ रही होंगी, एक परमिट आर्मेडा जो कि पुर्तगालियों का जहाजी बेड़ा था, काफिला मतलब जो भी व्यापारियों के जहाज़ों के काफिले हैं जो ट्रेड कर रहे हैं उनको अगर प्रोटेक्शन चाहिए और उनको अगर पुर्तगालियों के हमले से बचना है तो उनको पुर्तगालियों से व्यापार करने का परमिट लेना पड़ेगा, जहाज को समुद्र में ले जाने का परमिट लेना पड़ेगा, ठीक है। तो ये व्यवस्था जो है इसके टाइम पे चालू की गई। पुर्तगालियों द्वारा पूर्व की वस्तुओं के लिए पश्चिम से सोना, चांदी और अन्य बहुमूल्य रत्न लाए जाते थे पहले, ठीक है, क्योंकि यहाँ से जो ये सामान खरीदते थे, यहाँ से जो ये वस्तुएँ लेकर के जाते थे, तो उसके लिए इनको पैसा भी चाहिए था। तो पैसे के लिए क्या लाते थे, उधर से सोना चांदी लेकर के आते थे, उनको यहाँ पर बेचते थे और उनके बदले में यहाँ से अन्य सारी चीज़ें जिनका ये व्यापार करते थे उनको लेकर के जाते थे। जर्मनी, इंग्लैंड इत्यादि क्षेत्रों से ये गुलाब जल लेकर के आते थे, मूंगा लेकर के आते थे, तांबा, पारा, सिंदूर, इन सारी चीज़ों को भारत लाया जाता था और इनके बदले में भारतीय सामान को ले जा करके यूरोप में बेचा जाता था। भारत में पुर्तगाली प्रशासन की बात करें तो प्रशासन का मुखिया वायसराय होता था। ये स्टार्टिंग में तीन वर्षों तक सचिव के साथ में कार्य करता था, फिर बाद के वर्षों में इसकी हेल्प के लिए काउंसिल की जो है स्थापना करी जाती थी, परिषद की स्थापना की जाती थी। इसमें वेडोर द फजेंडा के महत्व में वृद्धि होती है। ये वेडोर द फजेंडा क्या है, ये पुर्तगाली वर्ड है और इसका अर्थ है एक पद या एक अधिकारी जो क्या करता था, राजस्व, कार्गो, कार्गो मतलब नौभार या शिपमेंट जो होता है, नौसैनिक बेड़ा, ये भेजने के लिए ये जिम्मेदार था। यानी पुर्तगालियों को अपने व्यापार में अगर पैसे की आवश्यकता है तो उसकी व्यवस्था वेडोर द फजेंडा के द्वारा की जाएगी। कार्गो, नौभार चाहिए, शिपमेंट चाहिए, ठीक है, या नौसैनिक बेड़ा भेजना है, उसके लिए जो जिम्मेदारी होती थी वो वेडोर द फजेंडा के पास होती थी और इसका महत्व जो है पुर्तगाली प्रशासन में बहुत ज़्यादा हुआ करता था। फिर अगला वाइसराय आता है नीनो द कूना, पंद्रह सौ उनतीस से लेकर अड़तीस तक इसका जो है समयावधि मानी जाती है। 1530 में इसने अपना जो मुख्यालय था वो कोचीन से गोवा स्थानांतरित कर दिया। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कई बार पूछा जाता है किस पुर्तगाली गवर्नर ने अपना जो मुख्यालय था कोचीन से गोवा ट्रांसफर किया था, तो वाइसराय नीनो द कूना। और गोवा को इसने पुर्तगाली राज्य की औपचारिक राजधानी के रूप में जो है मान्यता दी। गुजरात के बहादुर शाह ने हुमायूं से अपने संघर्ष के दौरान पुर्तगालियों को 1534 में बेसिन द्वीप सौंप करके उनसे मदद भी ली थी। 1536 में क्या होता है कि हुमायूं गुजरात से चला जाता है और जनता जो थी, ठीक है, गुजरात की, वो पुर्तगालियों का विरोध करने लग जाती है। तो आगे चल करके पुर्तगालियों द्वारा बहादुर शाह की हत्या कर दी जाती है और उससे पूरे ट्रेड पर जो है अपना कंट्रोल कर लिया जाता है। पुर्तगालियों की धार्मिक नीति और इसके निहितार्थ, देखिए 1542 में जेसुइट भारत आते हैं। जेसुइट कौन थे? ये ईसा मसीह के रोमन कैथोलिक समाज के सदस्य हुआ करते थे और ये 1542 में यहाँ पे भारत में आते हैं। पुर्तगाली सम्राट को भारत में सभी चर्च और मिशनों का संरक्षक बनाया जाता है। इसके बाद में पुर्तगाली गवर्नर मार्टिन डिसूजा के साथ में सेंट जेवियर जो है वो भी भारत आते हैं, वे भी इस समूह में शामिल थे। आगे चल करके जेसुइट जो है अकबर के दरबार में अपना प्रभाव बनाने में सफल होते हैं। पुर्तगालियों द्वारा इसके द्वारा लाभ अर्जन किया जाता है। अकबर के दरबार में कुल मिलाकर के तीन जेसुइट मिशन आए थे। पहला 1580 में, दूसरा 1590 में, तीसरा पंद्रह में। 1580 में जो मिशन आया था ये फतेहपुर सीकरी में आया था और यहाँ पर जो पादरी आए थे जेसुइट मिशन के अंतर्गत वो थे रेडक्लफो एक्वाविया और एंटोनियो मॉसरेंट। ठीक है, ये पादरी जो है अकबर के दरबार में आए थे। इनका उद्देश्य क्या था? ये ये चाहते थे, इनकी प्रबल इच्छा थी कैसे भी करके भारतीय शासकों का ईसाईकरण करें। अकबर को भी ये ऐसा मानते थे कि अकबर जब जेसुइट मिशन बुला रहा है, धार्मिक चर्चा के लिए लोगों को बुला रहा है, तो इनका दिमाग ये कह रहा था कि कहीं ना कहीं अकबर जो है ईसाई धर्म मानने के लिए एग्री है, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। वो सिर्फ क्या करना चाहता था अकबर, जैसे आपने पता होगा अकबर का जो दीन इलाही धर्म था, सर्वधर्म समभाव, उस तरह की चीज़ें उसने चलाई थी। तो वो कहीं ना कहीं सभी धर्मों के जो अच्छी अच्छी चीज़ें थी उनके बारे में जानकारी प्राप्त करने का प्रयास कर रहा था। और इसको पुर्तगालियों ने क्या समझा कि अकबर जो है ईसाई धर्म को मानने के लिए जो है इच्छुक है, इस वजह से उन्होंने पूरा प्रयास जो है वो वहाँ पर किया। मिशनरी अकबर के ईसाईकरण में असफल हुए, मतलब पूरी तरीके से जो वो सोच रहे थे कि हम जो है अकबर का ईसाईकरण कर देंगे, उसको ईसाई धर्म में कन्वर्ट कर देंगे, ऐसा वो नहीं कर पाए। अकबर का उद्देश्य केवल क्या था, एक तो धर्मों के बारे में जो भी अच्छी चीज़ें हैं, अच्छे थॉट्स हैं, उनके बारे में जानकारी प्राप्त करना, और दूसरा उसका जो उद्देश्य था वो ये था कि वो इस तरीके से जो पुर्तगाली धर्म प्रचारक हैं, ईसाई धर्म प्रचारक हैं, इनको अगर अपने दरबार में बुलाएगा, इनको सम्मान देगा, तो कहीं ना कहीं पुर्तगाली उससे प्रसन्न हो जाएंगे और उनकी सैन्य सहायता जो है वो आगे चल करके प्राप्त कर सकता है। अकबर के बाद में जहांगीर के समय में लाहौर में एक भव्य चर्च को पादरी आवास बनाए जाने की अनुमति जो है दी गई थी 1606 में। इसके बाद में आगरा में 20 जो है वो दीक्षा स्थान, जिनको बपतिस्मा कहा जाता है, बपतिस्मा देने के लिए 20 दीक्षा स्थान भी आयोजित किए गए थे। जहांगीर के व्यवहार से भी जेसुइट पादरियों ने ये सोचा कि वे ईसाई मत में उसको कन्वर्ट कर देंगे और इसके प्रति उनके मन में एक आशा जो है वो जाग उठी, लेकिन ऐसा वो नहीं कर पाए। हालांकि बहुत सी जगहों पर ये देखने को मिलता है कि जहांगीर ने अपने कजिन को जो है वो कन्वर्ट करवा दिया था ईसाई धर्म में, और काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं। लोग ये कहते हैं कि मतलब किताबों में भी, काफ़ी सारी बुक्स में भी ये देखने को मिलता है। अगर आप विकीपीडिया गूगल पे भी देखेंगे तो भी आपको ये देखने को मिलता है कि जहांगीर ने अपने कज़िन को कन्वर्ट करा दिया था ईसाई धर्म में, और वो कहीं ना कहीं पुर्तगालियों का विश्वास जीतना चाहता था। उसकी एक इच्छा ये भी थी कि उसकी एक जो है वाइफ जो है वो यूरोपियन वाइफ जो है वो भी जो है होनी चाहिए, तो इस वजह से उसने उसको कन्वर्ट करा दिया। हालांकि बाद में उसने फिर दोबारा से मुस्लिम धर्म जो है स्वीकार कर लिया था। शाहजहां के समय में मुगल दरबार में पुर्तगालियों को मिलने वाले लाभों का अंत हो गया। पुर्तगालियों के प्रति अंग्रेजों की शत्रुता, किस तरीके से अंग्रेज जो है या पुर्तगाली जो है ये एक दूसरे के शत्रु बन गए। देखिए 1608 में कैप्टन विलियम हॉकिंस जो है ये सम्राट जेम्स प्रथम का जो है एक दूत था, अकबर के नाम पर एक पत्र लेकर के सूरत आता है। ये पत्र जो है किससे रिलेटेड था, भारत में व्यापार से संबंधित था, लेकिन ये पत्र अकबर के नाम से लिखा गया था, अकबर को देना था, लेकिन तब तक जो है जहांगीर का शासन प्रारंभ हो चुका था, तो ये पत्र जो है जहांगीर को पहुंचाया गया था। लिखा अकबर के नाम से गया था, लेकिन जहांगीर के दरबार में ये पहुंचा था। पुर्तगालियों ने इसको मुगल दरबार में पहुंचने से रोकने के काफ़ी सारे प्रयास किए, लेकिन वो असफल रहे। जहांगीर ने हॉकिंस को अपने दरबार में बुला करके उसका स्वागत किया। हॉकिंस जो है तुर्की भाषा बहुत अच्छी तरीके से बोलना जानता था, तो तुर्की भाषा में ही उसने जहांगीर से बात की, जहांगीर को इम्प्रेस किया और जहांगीर ने प्रभावित होकर के तीस हज़ार के वेतन पर उसको 400 मनसबदार जो है का पद दिया, 400 मनसब उसको प्रदान किए।
सूरत में कारखाना खोलने की अनुमति जो है वो विलियम हॉकिंस के द्वारा मानी जाती है, लेकिन पुर्तगाली पूरी तरीके से अपने प्रयास में लगे थे कि कैसे भी करके अंग्रेज़ों को कारखाना खोलने की अनुमति नहीं मिलनी चाहिए। तो उनके इंटरफेयर के कारण कहीं ना कहीं हॉकिंस जो है कारखाना खोलने की अनुमति नहीं ले पाया और निराश होकर के 1611 में मुगल दरबार छोड़ करके चला गया। अंग्रेजों ने फिर सूरत के निकट एक स्थान पड़ता है स्वाली, 1612 में इन्होंने अपना अंग्रेजी जहाज जिसका नाम था ड्रैगन, ठीक है, ड्रैगन जहाज के द्वारा कैप्टन बेस्ट के नेतृत्व में पुर्तगाली जहाजी बेड़े को पराजित किया और सूरत में अपना पहला कारखाना स्थापित किया। पुर्तगालियों के पतन के कारण, reasons for the decline of the Portuguese, इनका पतन क्यों हुआ? पहला कारण था कि पुर्तगाल का जो सम्राट था वो निरंकुश था, बहुत ज़्यादा उसको इंटरेस्ट था नहीं व्यापार में। धर्म के मामले में ये असहिष्णु थे, इंटॉलरेंस थे, धर्मांध थे, मतलब व्यापार हो या ना हो लेकिन लोगों का ईसाईकरण हो, तो कहीं ना कहीं लोग इनसे नाराज हुए। व्यापारिक अड्डे जिनको फितोरिया कहा जाता था उनको क्षेत्रीय राज्य के रूप में बदलने की राजनीतिक इच्छा शक्ति इन्होंने नहीं दिखाई, मतलब प्रॉफिट होता रहा उसको कमाते रहे, लेकिन जो इन्होंने व्यापारिक अड्डे स्थापित किए थे वो व्यापारिक अड्डे ही बने रहे, वो पॉलिटिकल पावर के रूप में ये उनको कन्वर्ट नहीं कर पाए। दूसरी इनकी नीति डकैती और लूटमार की थी, जैसे आपने पढ़ा था कि परमिट लेना पड़ेगा आपको, अगर जहाज आपका व्यापार करेगा तो आपको परमिट लेना पड़ेगा, नहीं आप परमिट लोगे, नहीं टैक्स चुकाओगे तो आपको पुर्तगाल के आक्रमण का जो है आक्रमण को आपको झेलना पड़ेगा। तो ये सारी आदतें इनकी थी, डकैती की, लूटमार की, तो इस वजह से कहीं ना कहीं ये आगे नहीं बढ़ पाए। डच और अन्य यूरोपीय शक्तियों से संघर्ष, हालाँकि पहले पुर्तगाली ही आए थे लेकिन उनके बाद में डच भी आते हैं, ब्रिटिश भी आते हैं, और सभी लोगों का उद्देश्य क्या था? सभी लोगों का उद्देश्य ही ये था ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट कमाना। तो कहीं ना कहीं सभी में आपस में संघर्ष होता है, तो इस वजह से भी जो है इनका पतन हुआ था। इसके बाद में एक और महत्वपूर्ण घटना होती है, ब्राज़ील का पता चल जाता है, ब्राज़ील की खोज हो जाती है। तो ब्राज़ील की खोज के बाद में पुर्तगालियों का ध्यान जो है भारत से हट जाता है और वे ब्राज़ील पर जो है कंसंट्रेशन बनाने लग जाते हैं। पुर्तगाली व्यापारियों पर पुर्तगाली राजा का अधिक कंट्रोल रहता था, ठीक है, यानी जिस तरीके से आपने देखा था कि प्रारंभ में जब ईस्ट इंडिया कंपनी भारत आई थी तो स्वतंत्र रूप से व्यापार करती थी, कोई भी उसके मामले में इंटरफेयर नहीं करता था। हालाँकि अठारह सत्तावन की क्रांति के बाद में अठारह सौ अट्ठावन से एक अधिनियम के द्वारा जो पूरा नियंत्रण था वो ब्रिटेन के राजा के द्वारा ले लिया जाता है, लेकिन पुर्तगालियों के साथ में ऐसा नहीं था। पुर्तगाली जो थे व्यापारी, जितने भी पुर्तगाली व्यापारी थे उन पर पुर्तगाली राजा का पूरा कंट्रोल रहता था, जिस वजह से वो खुल के व्यापार नहीं कर पाते थे। पुर्तगाल में उद्योग धंधों का बहुत ज़्यादा विकास नहीं हुआ, तो इस वजह से वे केवल डिस्ट्रीब्यूटर के रूप में बनकर के रह गए, मतलब सामान यहाँ से लिया वहाँ बेचा, वहाँ से लिया वहाँ बेचा। अपने उद्योग धंधे जिस तरीके से ब्रिटेन के लोगों ने जो है इंडस्ट्रियलाइजेशन किया, नई नई फैक्ट्री लगाई, उद्योग लगाए, फिर यहाँ से कच्चा माल ले गए, उस कच्चे माल का उपयोग उन्होंने अपनी फैक्ट्रियों और अपने उद्योगों में किया और वहाँ से प्रोडक्ट बना करके फिर दोबारा से उल्टा भारत में आकर उन्होंने बेचे। तो इस तरह की नीति जो है पुर्तगालियों की नहीं थी। उद्योग धंधों का विकास पुर्तगाल में हो नहीं पाया था, इस वजह से उनका काम केवल डिस्ट्रीब्यूटर की तरह ही बनकर रह गया।
पुर्तगालियों के भारत आगमन के परिणाम क्या हुए, क्या प्रभाव हुए, क्या परिवर्तन हुए? देखिए, पुर्तगालियों के आगमन से एक तो धर्म परिवर्तन को बढ़ावा मिला। 1540 में गोवा के सभी मंदिरों को नष्ट कर दिया गया। 1560 में ईसाई धर्म न्यायालय की गोवा में स्थापना होती है। भारत का जापान से व्यापार प्रारंभ करने का श्रेय भी पुर्तगालियों को जाता है। इसके साथ साथ कुछ नई चीज़ें जैसे तंबाकू, आलू, मक्का, ये सारी चीज़ें मध्य अमेरिका से पुर्तगालियों के द्वारा ही भारत लाई गई थी। भारत में प्रिंटिंग प्रेस की शुरुआत करने का श्रेय भी Portuguese को जाता है। इसके साथ साथ पुर्तगालियों के आगमन के बाद में कहीं ना कहीं इस चीज़ के बारे में लोगों को पता चला कि अगर व्यापार अच्छी तरीके से करना है, ट्रेड को अगर अच्छी तरीके से करना है, तो नौसैनिक शक्ति जो है उनको अपनी मजबूत बनानी पड़ेगी। तो पुर्तगालियों के आगमन से ही नौसैनिक शक्ति की महत्ता के बारे में जो है लोगों को पता चलता है। तो ये हो गया आज का सेशन। आशा करता हूँ आज का क्लास आपको पसंद आया होगा। क्लास पसंद आता है तो इसको अपने मित्रों के साथ में शेयर जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने नोट्स जो है वो यहाँ से लगातार बनाते चलिएगा। धीरे धीरे करके सारी चीज़ें आपकी मैं आने वाले समय में यहाँ से कंप्लीट कराऊंगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे फिर एक नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।